ITC और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने दे दिया है ब्रेकआउट। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि ITC और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के टेक्निकली टारगेट स्टॉप लॉस क्या हो सकते हैं, क्या आपको इन लेवल पे लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, क्या आपको बेच के निकल जाना चाहिए और आने वाले अपकमिंग मंथ और वीक में क्या इनके ओवरऑल टारगेट हो सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रभात कुमार, Prabhat Trading Service में स्वागत करता हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। तो अगर आपको वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक किए बिना मत जाइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आइए हम जानते हैं ITC के बारे में कि ITC ने क्या किया है। एज you know दोस्तों, ITC जो हमारा कंपनी है वो लार्जेस्ट मैन्युफैक्चर है सिगरेट्स का, राइट। हाँ, इसके और भी प्रोडक्ट्स हैं, जैसे ऑपरेट करता है पांच बिजनेसेस सेगमेंट में, एस्टैब्लिश हुई थी 1910 में, राइट। चलिए अब जानते हैं हम चार्ट पे, ठीक है। देखिए SBI में क्या हुआ है। देखो जी, SBI में डेली के चार्ट पे यहाँ पे क्या हुआ है, डेली के चार्ट पे क्लियर कट इसने ब्रेकआउट दे दिया इस जोन का, ठीक है। आप देख सकते हैं kind of head and shoulder pattern था ये, ठीक है। और ये पैटर्न का भी देखो ब्रेकआउट हो चुका है और एक और पैटर्न का ब्रेकआउट हो चुका है, वो है आपका ये वाला पैटर्न, राइट। आप देख सकते हैं क्लियर कट। तो हर लेवल से ब्रेकआउट हो चुका है ITC, ठीक है। अब क्या है, हमारे पास एक देखो सपोर्ट भी था, आप देख पा रहे हैं ये सपोर्ट भी था, ये सपोर्ट का भी ब्रेकआउट हो चुका है ITC में। नाउ इट इज शोइंग कि मैं रुकने वाला नहीं हूं, मेरे को यहां पे बाय कर लो, मैं यहां से भागने वाला हूं, राइट। सो दोस्तों हर लेवल पे इसमें ब्रेकआउट हो रखा है। हम्म, यहाँ पे आप देख सकते हैं क्लियर कट, यहाँ पे हमको देखो सपोर्ट भी है, ये सपोर्ट है आपका, ये सपोर्ट, ये सपोर्ट, ये सपोर्ट और ये सपोर्ट, और इसका ब्रेकआउट हो चुका है, ठीक है। जानते हैं स्टॉप लॉस के बारे में, हम इसका स्टॉप लॉस क्या रख सकते हैं दोस्तों। इसका स्टॉप लॉस हमको रखना है 205 का, ठीक है, क्लोजिंग बेसिस पे, यानी जब तक 205 के ऊपर डेली कैंडल क्लोज रहेगी तब तक हमको बने रहना है। आइए जानते हैं टारगेट के बारे में। दोस्तों जो आपका टारगेट होगा आने वाले अपकमिंग वीक्स में वो होगा 220 का, सेकंड टारगेट होगा आपका 230 का और लास्ट टारगेट होगा आपका 240 का। इन तीन टारगेट के लिए आपको आराम से ITC में खरीदारी करके चलनी है। देखिए अगर हम अगर हम वीकली के चार्ट पे आए तो देखो भाई वीकली के चार्ट पे एक बड़ा मेरे को अच्छा पैटर्न देखो दिख रखा है, दो कंसेक्यूटिव हैमर, यानी कौन सी हैमर, बियरिश बुलिश हैमर हमको बनते हुए दिख रखी है। ये देखो पहला बुलिश हैमर और दूसरा bullish hammer. Now it is showing कि आपका stock रुकने वाला नहीं है, ये अभी ऊपर जाने वाला है। आप आराम से इसको कंसिडर करके चल सकते हैं। दोस्तों आप इस stock में बाइंग करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर सलाह सलाह मशवरा करें। ये हो गया हमारा पहला stock. देखिए डेली के भी चार्ट पे आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, डेली के भी चार्ट पे यहाँ पे क्लियर कट अगर हम थोड़ा पीछे चलें तो देखो पीछे भी यहाँ पे ये सिचुएशन इसने यहाँ पे दोहराया है, आप देख पा रहे हैं।
यहाँ पे ये सिचुएशन इसने दोहराया है, ठीक है। यहाँ पे देख पा रहे हैं ब्रेकआउट दिया था, ब्रेकआउट देने के बाद भयंकर मूवमेंट हमें ऊपर साइड देखने को मिली थी, ठीक है। तो सेम सिचुएशन यहाँ पे हो चुका है। और अगर देखो मैं ITC की बात करूँ तो देखो ITC ने एक चीज़ और का ब्रेकआउट किया है वीकली के चार्ट पे, आप देख पा रहे हैं, ये होल्ड ऑन, इधर आप देख पा रहे हैं ये डब्लू पैटर्न था कि नहीं था बताइए? ऑफकोर्स था, राइट। ये देखिए डब्लू पैटर्न, ये इधर और इधर इधर, देखो ब्रेकआउट हो चुका था, थोड़ा सुनना मेरे बात ध्यान से, ये ब्रेकआउट हो चुका था। ब्रेकआउट होने के बाद ना देखो ये कंसोलिडेशन जोन है, यही यही आपको फोकस करना है। ये अगर आपने पकड़ लिया आपके मजे ही मजे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ना ये देखो होल्ड कर रहा था, भागा नहीं है। देखो ब्रेकआउट करने के बाद ना stock एक्चुअल में मोस्टली क्या करते हैं, भाग जाते हैं, यहाँ तो भागा ही नहीं, उतना गया ही नहीं ऊपर, ठीक है, केवल दस परसेंट ऊपर गया था। लेकिन फिर से जब नीचे आया, अब ये कंसोलिडेट जो किया इसने काफी महीने कंसोलिडेशन के बाद ना ये ब्रेकआउट दे चुका है। अब यानी मतलब है कि धीरे धीरे करके ये आराम से बढ़िया लेवल पे दिखा देगा आने वाले वीक्स और मंथ में। मैं इनकी बात कर रहा हूँ, तो I hope चीज़ों को समझने का प्रयास करें। देखिए बाय डब्लू पैटर्न बना के ब्रेकआउट हुआ, जानबूझ के बड़े लोगों ने यहाँ पे सस्टेन करवाया और अब निकल रहा है ITC, तो डेफिनेटली आप इसको कंसिडर कर सकते हैं। दोस्तों ITC फंडामेंटल एस्पेक्ट्स पे, दोस्तों ITC फंडामेंटल लिहाज से और टेक्निकल लिहाज से बहुत बढ़िया मेरे को लग रही है, दोनों पैरामीटर्स पे मेरे को बहुत बढ़िया लग रही है। तो आप दोस्तों मैं इसको एक बढ़िया थम्स अप देता हूं। दोस्तों हम जान चुके हैं ITC के बारे में, चलिए जानते हैं अब सेकंड stock. सेकंड stock है हमारा SBI। दोस्तों SBI के बारे में जाने उससे पहले थोड़ा हम जान लेते हैं इसके हिस्ट्री के बारे में। देखिए SBI फॉर्चून 500 की कंपनी में आती है और it is the largest and oldest, सबसे बड़ा और सबसे पुराना बैंक है। ओवर 200 साल हो चुके हैं इसको। SBI देखो हमको क्या करके चलना है, बाय करके चलना। अच्छा SBI में देखो कौन कौन से पैटर्न फॉर्म हो रखे हैं, क्या क्या इसने देखो तोड़ रखा है। देखिए दोस्तों, देखिए यहाँ पे क्या हो रखा है, एक तो पहला यहाँ पे ब्रेकआउट हो रखा है ये रेजिस्टेंस का, आप देख पा रहे हैं क्लियर, ये रेजिस्टेंस कितना है 370 का, आप देख पा रहे हैं क्लियर कट 370 का ये इसमें रेजिस्टेंस का देखो ब्रेकआउट हो रखा है, पहला रेजिस्टेंस, दूसरा, तीसरा, और ये ब्रेकआउट है। ये संकेत दे रहा है कि ये रुकेगा नहीं, ये थकेगा नहीं, ये भागेगा यहाँ से। ओके, अच्छा थोड़ा सा और फॉलो करते हैं देखो चीज़ों को। और यहाँ पे देखो एक चीज़ हमको और बनते हुए दिख रही है, ऑफ कोर्स यहाँ पे हमको एक प्रीवियस सपोर्ट था और ये भी हमारा काइंड ऑफ सपोर्ट था जो कि ब्रेकआउट हो चुका, सपोर्ट लेके ऊपर निकल चुका है ये। That means अब यहाँ से ही भागने वाला है। अगर हम बात करें स्टॉप लॉस की, जान लेते हैं स्टॉप लॉस हमारा क्या हो सकता है। दोस्तों जो हमारा स्टॉप लॉस होगा वो होगा थ्री हंड्रेड सिक्सटी का क्लोजिंग बेसिस पे, ठीक है, लिख लीजिए आप 360 का। जो आपका टारगेट होंगे, जो आपका टारगेट हो सकता है वो होगा, यहाँ पे मैं वीडियो में आगे बढ़ूँ उससे पहले तो देखो मैं आपको थोड़ा चीज़ बताना चाहता हूँ। थोड़ा SBI आज काफ़ी बढ़ चुका है, पाँच परसेंट छः परसेंट के आसपास, तो कुछ आप क्वांटिटी अभी ले लीजिए, ठीक है, ठीक है। यानी अगर आपको वन थाउजेंड क्वांटिटी लेनी है तो आप 300 अभी ले लीजिए, ठीक है। बाकी थोड़ा बहुत एक्युमुलेशन नीचे करिएगा, बाकी 300 नीचे ले लीजिएगा, बचे कितने 400। बाकी 400 जब नीचे से मान लीजिए अभी यहाँ पे ले लिया, अभी नीचे आया, बाकी 300 आपने इधर ले लिया, अब जब फिर से जब नीचे जब चलना स्टार्ट हो जाए तो बाकी 400 वहाँ पर लेना, ठीक है, राइट। आपने 300 उधर ले लिया, 300 इधर, 600 हो गया, बाकी 400 बचे। आप जब बढ़ना, ये जब बढ़ना स्टार्ट हो तब आप यहाँ पे ले लीजिएगा। तो इसको डिप में भी एक्युमुलेट करके चलिएगा। मान लीजिए हमारा एवरेज प्राइस हम, हम, हमने डिप में बाय करके हमारा एवरेज प्राइस आ गया 375 का, ठीक है। तो जो आपका इस हिसाब से जो आपका टारगेट बनता है, जो आपका फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा 393 का, जो आपका सेकंड टारगेट होगा वो होगा 400 का, जो आपका थर्ड टारगेट होगा वो होगा 410 का। दोस्तों ये हैं SBI के तीन टारगेट जिसको आपको कंसिडर करके चलना है। दोस्तों आइए हम थोड़ा सा और जानते हैं कि SBI में और क्या-क्या यहाँ पे हो रखा है। देखिए हमने डेली के चार्ट पे देखो जान लिया, ठीक है। अगर देखो मैं आपको वीकली के चार्ट पे दिखाऊं तो देखो भाई वीकली के चार्ट पे यहाँ पे लगातार 2 से 3 कैंडल ना लगातार मेरे को यहाँ पे शो हुई, देखो हुई थी। एक कैंडल हैमर, बुलिश हैमर, ये बुलिश हैमर, ये बुलिश हैमर, ये सब कुछ शो कर रहा था कि ये नहीं, ये बढ़िया तरीके से ऊपर जाने वाला है। अच्छा अगर आप एक चीज़ देखेंगे, बड़ा बड़ा बहुत सही चीज़ है, वो, वो चीज़ क्या है, देखिए मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। देखो होल्ड ऑन, अभी क्या है, अभी ये हमारा, आ, आ, ऑल टाइम हाई के आसपास है, ठीक है। ऑल टाइम हाई था, आ, ये मतलब <laughs> ये गलत है। तो देखिए यहाँ पे एक चीज़ नोटिस करने वाली ये है कि 372 के आसपास ये हर जब भी आता है नीचे आता है, जब भी आता है नीचे आता है, जब भी आता है नीचे आता है, ठीक है। इस बार भी हल्का फुल्का ऊपर गया था, 417 पे गया था, फिर से नीचे आ गया था, राइट। बट now ये अब धीरे धीरे निकल रहा है 372 के ऊपर। जैसे ही ये सस्टेन करेगा 372 यानी 3 मोटा मोटी 370 के, के लेवल को, ये और बढ़िया तरीके से ऊपर जाने वाला है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है। तो हमने ITC और State Bank of India that means SBI में टारगेट, स्टॉप लॉस सब कुछ जान लिए हैं, ठीक है। हमने क्यों उसको चूज किया है, ये कितना ऊपर जा सकता है, कितना ऊपर नहीं जाएगा, हमने आपको सब कुछ बता दिया है। <laughs> दोस्तों इसी प्रकार से हमने आपके लिए जेएसडब्ल्यू स्टील का analysis किया था, अगर आपको ध्यान होगा तो बढ़िया भागा था, ठीक है। अगर मैं आपको शो करूं, देखो एक चीज, जेएसडब्ल्यू स्टील में देखो दोस्तों किसी ने नोटिस नहीं किया, बट हाँ मैंने आपको Prabhat Trading Service ने आपको वहां पर दिया था, ठीक है, कि हाँ आपको बताया था कि इसके ऊपर निकलेगा तो आपको Buy करके चलना है। 640 के ऊपर हमने आपको बताया था और ऑल द वे ये 766 तक गया था। दोस्तों हिट द लाइक बटन अगर आपको जेएसडब्ल्यू स्टील में बहुत बढ़िया मुनाफा हुआ होगा तो। तो बाकी अब हम आपके लिए लेके आ चुके हैं जेएसडब्ल्यू स्टील और ITC, जिसमें आपको कंसिडर करके चलना है, राइट। सो दोस्तों आज की वीडियो कैसी लगी है कमेंट सेक्शन में जरूर लिख के बताइएगा, और मैं चाहूंगा आप लोगों से कि आप हमको और सपोर्ट करते रहें, ठीक है। प्रीवियस वीडियो पे बहुत ढेर सारा हमको प्यार मिला आप लोगों से, तो बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को। और दोस्तों कमेंट सेक्शन में जरूर लिख के बताइए कि आप और किस stock के ऊपर analysis वीडियो चाहते हैं, ठीक है। टिल then मैं प्रभात कुमार लाता रहूंगा इसी प्रकार के कंटेंट वीडियो, इंफॉर्मेटिव वीडियो। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद आप सभी को।